दोस्तों नमस्कार नमस्कार नमस्कार। मैं एक बार फिर आप लोगों के सामने Pandit Brijbhushan Sharma Brij future point के सौजन्य से। दोस्तों समय समय पे आप लोगों का सहयोग जो मिल रहा है उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा, अदा करता हूँ। आप लोग ने मेरे चैनल को जहाँ से जहाँ तक पहुँचाया है ये सब आप जानते हैं। मैं चाहता हूं अपने चैनल के द्वारा अपनी तरफ से सही मार्गदर्शन हो। हो सकता है कि उस मार्गदर्शन में कुछ लोगों को परेशानी भी महसूस हो, लेकिन सच ये है दोस्तों, संसार में कुछ भी गलत नहीं होता। हर कार्य समझने का अपना अपना तरीका होता है, अपने तरीके से। क्योंकि हम जब रिसर्च करते हैं, एक जटिल या किसी भी टॉपिक पर चर्चा करते हैं, तो उसमें मत अनेक होते हैं। तो अनेक मत होने का मतलब ये नहीं कि वो चीज़ गलत है, आप उसको सही ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास करें। तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़कर निवेदन करूंगा कि यदि कोई चीज़ आपको अच्छी ना लगे तो व्यक्तिगत मेरे फ़ोन पे मुझसे कंसल्ट करें और बताएं, क्योंकि संसार में हर आदमी सबको खुश नहीं कर सकता, भगवान भी खुश नहीं करे पड़े, मैं तो एक छोटा सा इंसान हूं। दोस्तों आज मेरा विषय बहुत एक अलग हटके है, क्योंकि आज संसार में इस विषय की बहुत बड़ी समस्याएं हो रही हैं। शादी, लव मैरिज कब होगी, इसका बहुत बड़ा एक विषय चलता आ रहा है। आज मैं अपनी वीडियो में विस्तार से आपको शादी के बारे में, लड़के के और लड़की के बारे में पूरा वर्णन करूंगा। मैं आप लोगों से निवेदन करूंगा, यदि दो चार पाँच मिनट की वीडियो लंबी भी हो जाती है तो आप पूरी वीडियो देखें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। दोस्तों मैं अपनी वीडियो में कभी भी कमी नहीं छोड़ता और मैं ये भी नहीं चाहता कि कोई मुझसे कांटेक्ट करे कैसे क्या होगा। आप वीडियो देख के अपना काम कर सकते हैं जी। उसके बावजूद भी आप मुझसे कांटेक्ट करते हैं तो दोस्तों मेरी एक छोटी सी फीस होती है। पहली बात तो आप मुझसे कांटेक्ट ना करें, अगर कांटेक्ट करते हैं तो फीस देनी पड़ेगी। नंबर दो, दोस्तों मेरे यहाँ पे एक एस्ट्रो, लोशो, पामिस्ट सब कोर्स सिखाए जाते हैं और मेरे यहाँ कोर्स की सब में बड़ी एक खूबी है, अपने मुंह से नहीं कहूंगा, जब तक कैंडिडेट सीख नहीं जाता तब तक कैंडिडेट मेरी क्लास में रहता है। मैं एक लोशो ग्रिड को चार कलाओं के अनुसार सिखाता हूं, लोशो ग्रिड से वास्तु भी सिखाता हूं, निम-, मोबाइल Numerology भी सिखाता हूं, क्योंकि आज मोबाइल सब में नज़दीक है, और मैं इससे मेडिकल भी सिखाता हूं। और उसका मात्र मेरा शुल्क मात्र इकसठ सौ रुपये है।
दोस्तों, एक बार सेवा का मौका दें और आके देखें। और मैं एवरी थर्सडे एक डेमो भी देता हूं जिसमें आप एक बार डेमो लें और फिर मेरी क्लास में आने की इच्छा रखें। मैं हर प्रस्ताव आप लोगों के सामने पेश कर रहा हूं। दोस्तों, अब हम विषय पे बात करते हैं, क्योंकि आजकल विवाह का वर्ष कौन सा होगा इसके बारे में हर माँ बाप को चिंता होती है। बेटी बड़ी होती है, जहां बे-, बेटी 18 साल क्रॉस कर जाती है, वो क्रॉस करने के बाद उनके माँ बापों को शादी की चिंता सताने लगती है। लेकिन आज के युग में बच्चे पढ़ रहे हैं, हायर एजुकेशन ले रहे हैं, तो 21 साल से पहले तो कोई शादी करता ही नहीं। तो आज मैं उस 21 साल को टारगेट लेते हुए आपको विवाह कब होगा इसके बारे में चिंतन करता हूं। दोस्तों, यदि आपका बच्चे का date of birth मूल्यांक क्या है, लड़का हो या लड़की, मूल्यांक को देखो। यदि आपका मूल्यांक 1 है तो आपका जो प्रस्तावित साल होगा, जो प्रस्तावित साल होगा 1 4 5 7 9। यदि आपका अनुमानित वर्ष 2 है तो आपका प्रस्तावित साल होगा 1 2 5 6 8। यदि आपका अनुम-, ये जो मूल्यांक है 3, तो आपका जो प्रस्तावित समय होगा 3 6 7 9। यदि आपका मू-, मूल्यांक 4 है तो आपका 1 2 4 7 8। वैसे तो दोस्तों मैंने सब बोर्ड पे लिख दिया है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं। अगर 5 है तो 2 3 5 7 9, अगर 6 है तो 1 2 3 6 5 9, और 7 है तो 1 2 4 8, अगर 8 है तो 1 2 4 6 8, और 9 है तो 1 2 3 6 7। इसका मतलब ये है मूल्यांक नंबर हमारे 9 ग्रह होते हैं, 9 अंक हो जाते हैं 1 से लेकर 9 तक। इसके पीछे एक ही उद्देश्य होता है कि जो अंक 1 नंबर के मित्र होते हैं उन सालों में उस बच्चे की शादी होने की संभावना रहती है, क्योंकि उस अंक का जो वो प्रस्तावित साल है वो मित्र है। और <coughs> अगली वीडियो के अंदर मैं अड़चने कौन-कौन से साल में आती हैं वो ही बताऊंगा। तो मैं बताना चाहा, अब जैसे मैंने एक एग्जाम्पल लिया, <coughs> मैंने एक एग्जाम्पल लिया, किसी व्यक्ति का जन्म तिथि, किसी व्यक्ति की जन्म तिथि 3/9/1938 है, 3/9/1938, इसका मूल्यांकन भी 3 है, इसका, अ, जन्म का जो महीना है वो 9 है, और विवाह का प्रस्तावित साल क्योंकि 21 वर्ष को हमने एक स्टैंडर्ड टाइम माना है तो 21 साल है। तो ऐसे स्थिति में इसका टोटल करते हैं तो उन्नीस सौ उनसठ आता है। उन्नीस सौ उनसठ का हम मूल्यांकन करते हैं, नंबर निकालते हैं तो छः नंबर आता है, क्योंकि दो, एक और नौ, पाँच, एक और नौ, दस और पाँच, पंद्रह और नौ, चौबीस, चौबीस का दो और चार, छः, छः नंबर आता है। और अब इसके अंदर तीन मूल्यांक था और नौ जन्म तिथि थी, अगर हम इसे भी जोड़ लेते हैं तो उन्नीस सौ इकहत्तर आता है। इसका मतलब क्या हुआ, एक और आठ नौ। तो अब देखिए इस बच्चे की शादी छः, जब सात छः आएगा, मूल्यांक छः आएगा और नौ होएगी। अब हम कैसे देखेंगे, अगर सपोज करो इसकी मूल्यांक क्या था तीन, तो मूल्यांक क्या तीन, और जब इसका समय छः साल का या नौ साल का टाइम आएगा जब इस बच्चे की शादी होगी। और छः और सात ये नौ निकालने के लिए सपोज करो आज 2021 है, इस 2021 को आगे जोड़ते चलो, आगे जोड़ते चलो, जिस साल में हम बच्चे की शादी की तारीख तय कर रहे हैं और इसमें से कोई भी अंक होता है, सपोज करो 21 है तो 21 का मतलब हो गया दो और दो चार एक पाँच, और पाँच कौन से में आता है, छः नंबर में। तो जिस व्यक्ति का कोई छः मूल्यांक होगा तो उसकी शादी पाँच नंबर में होने की संभावना रहेगी। तो इसी तरह से हम इस प्रस्तावित अनुमानित, क्योंकि ज्योतिष एक अनुमानित प्रक्रिया है और अनुमानित प्रक्रिया के आधार पे हम date of birth के आधार पे किसी बच्चे की शादी के बारे में विस्तार से चर्चा कर सकते हैं। दोस्तों ये तो ही बात Numerology की, Lo Shu grid की। अब मैं आपको vedic दृष्टिकोण से बताता हूं, छोटी सी टिप्स और देता हूं, एक टिप्स देता हूं। अगर आपकी vedic kundali में किसी भी लड़की का, किसी भी बच्चे का तीन नंबर मिस है Lo Shu grid में, और vedic kundali में बृहस्पति खराब है और बृहस्पति नीच है, तो उस बच्चे की शादी होने में परेशानी आती है, परेशानी आती है। ऐसे बच्चे की शादी पैंतीस साल की बाद होती है जिस बच्चे का बृहस्पति खराब होता है या नीच हो जाता है। तो इसका विस्तार से बहुत लंबा विश्लेषण है, तो उस विश्लेषण को पूर्ण रूप से जानकारी करने के लिए आपको मुझसे एक संपर्क करना पड़ेगा। और लेकिन अगर किसी लड़के का, किसी लड़के का शुक्र खराब है, शुक्र नीच है, शुक्र शत्रु भाव में है, शुक्र अष्टम स्थान में है, तो उसकी शादी, उसकी शादी अट्ठाईस साल के बाद होती है, अट्ठाईस साल से पहले नहीं। तो ऐसी स्थिति में लड़की का बृहस्पति ठीक करवाना चाहिए और लड़के का शुक्र ठीक करवाना चाहिए। अगर बृहस्पति और शुक्र ठीक हो जाते हैं तो उन बच्चों की शादी जल्दी और समय से हो सकती है और अच्छी हो सकती है, अन्यथा परेशानियों का सामना करना पड़ेगा।
उनके बारे में मैं आपको रेमेडी वगैरह सब बताता रहूँगा। दोस्तों, फिर मैं आप सबसे ये इच्छा रखूँगा कि यदि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है, मैं इससे अगली वीडियो कौन कौन से साल में अड़चने आती हैं उसकी विस्तार से वर्णन करूंगा। अगर आप चाहते हैं कि ऐसा मैं करूं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और आगे कहीं भेजें जिससे कि लोगों को पसंद आए। हो सकता है किसी का भला हो। यदि आपको क्लास में आना है, नोट्स की जरूरत है, मेरे पास वॉइस नोट और रिटर्न नोट्स सब चीज़ मिलते हैं। तो मैं आपसे इच्छा रखूंगा कि मेरे यहाँ एक चौदह तारीख से, एक और सात आठ पंद्रह तारीख से नया बैच चालू हो रहा है। यदि किसी की इच्छा हो तो उसमें कॉन्टैक्ट कर सकता है। नमस्कार, जय हिंद।